Hello everyone, I hope you all are doing great. So अपनी ईयरली करंट अफेयर की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम मार्च 2021 के करंट अफेयर को कवर करेंगे। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, who has successfully tested the anti satellite missile mission Shakti missile? तो मिशन शक्ति मिसाइल ये किसने इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो आंसर है डीआरडीओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यानी कि आईएसएस ने इस स्टेशन पर बैक्टीरिया का नाम किस भारतीय वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया है? तो भारतीय वैज्ञानिक हैं डॉक्टर अजमल खान, इन्हीं के नाम पर आईएसएस में एक बैक्टीरिया का नाम रखा गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओमेगा सेकी जो कि एक कंपनी का नाम है, ये किस देश में अपना इलेक्ट्रिक व्हीकल प्लांट स्टेब्लिश करेगी? तो ये कंट्री है बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुरु फेस्टिवल कहाँ पर शुरू किया गया है? तो मुरु फेस्टिवल ये एक राजस्थान का फेस्टिवल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने छात्र स्वास्थ्य कार्ड जारी किया है, यानी कि स्टूडेंट हेल्थ कार्ड किस राज्य ने जारी किया है? तो ये राज्य का नाम है जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो अट्टुकल पोंगला उत्सव ये किस स्टेट में मनाया गया? तो केरला का ये एक फेस्टिवल है। कौन सी राज्य सरकार है जिसने एक बजट मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो गुजरात सरकार के द्वारा बजट मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा राज्य है जिसने रिटर्निंग माइग्रेंट्स के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट फ्री कर दिया था? तो मार्च 2021 में केरला ने आरटीपीसीआर टेस्ट को फ्री कर दिया था फॉर the returning migrants. अगला क्वेश्चन है, आर्थिक जेंडर गैप सूची में भारत का कौन सा स्थान है? तो इकोनॉमिक जेंडर गैप लिस्ट, इसमें भारत का स्थान था वन फोर्टी नाइन्थ। किस राज्य ने तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की शुरुआत की? तो ये राज्य है मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखिए तो भारत में नए मैलवेयर का पता किस नाम से लगाया गया है? तो एक नया मैलवेयर डिटेक्ट किया गया है भारत में जिसका नाम है शेडो पैंड। अगला क्वेश्चन है, किस म्यूचुअल फंड ने पहला विदेशी फंड लॉन्च किया है? द फर्स्ट ओवरसीज फंड ये लॉन्च किया गया है एसबीआई म्यूचुअल फंड के द्वारा। उदयपुर साइंस सेंटर किस राज्य में इनॉग्रेट किया गया? तो उदयपुर नाम से राजस्थान को लेकर कंफ्यूजन हो सकती है, तो याद रखिएगा त्रिपुरा राज्य में उदयपुर साइंस सेंटर का उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने एक बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री डिस्कवर की है, खोजी है, ये किस राज्य में खोजी गई है? तो इसकी खोज की गई है झारखंड में। अगला क्वेश्चन देखो तो कीव यूक्रेन में आयोजित कुश्ती टूर्नामेंट में विनेश फोगाट ने कौन सा पदक जीता है? तो इस टूर्नामेंट में विनेश फोगाट ने गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी फेलोशिप अवार्ड इसके लिए किन्हें चुना गया है? तो वेलाचेरू रैन को इस अवार्ड के लिए चुना गया है। किस देश ने पहला आर्कटिक निगरानी उपग्रह लॉन्च किया है? आर्कटिक सर्विलांस सैटेलाइट, तो ये लॉन्च किया गया है रशिया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो पीआईबी के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं जयदीप भटनागर।
अगला क्वेश्चन है, इसरो ने किस देश के अमेजेनिया वन उपग्रह का सफल परीक्षण किया? तो ये जो उपग्रह है ब्राज़ील का उपग्रह है, जिसका परीक्षण किया गया इसरो के द्वारा। इसरो ने सिद्धू नेत्र सैटेलाइट किस किस राज्य से लॉन्च की है? तो आंध्र प्रदेश से सिद्धू नेत्र सैटेलाइट इसको लॉन्च किया गया था इसरो के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, पीएम केयर्स फंड में किस बैंक ने 11 करोड़ रुपए दान दिया? एसबीआई के द्वारा 11 करोड़ रुपए दान दिए गए थे पीएम केयर्स फंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनएचएआई ने एक सड़क बनाई है 25.54 किलोमीटर लंबी, तो ये कितने घंटे में बनाई गई है जिससे कि एक विश्व रिकॉर्ड बन गया है ये? तो 18 घंटों में ये सड़क बनाकर तैयार कर दी गई एनएचएआई के द्वारा और इसी के साथ ये विश्व रिकॉर्ड बन गया है। युगांडा अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो इनका नाम है मालविका बंसोड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य का नया मुख्य सचिव यानी कि चीफ सेक्रेटरी किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है अरुण कुमार सिंह। अगला क्वेश्चन है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2021 में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ मोशन पिक्चर ड्रामा अवार्ड जीता? तो सर्वश्रेष्ठ मोशन पिक्चर ड्रामा अवार्ड ये जीता है नोमाडलैंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस शहर को स्पोर्ट्स सिटी के रूप में डेवलप किया जाएगा? तो ये सिटी है अहमदाबाद। किस राज्य में सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में भीषण आग लगी है? तो मार्च 2021 में सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में आग लगी थी और ये टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं को समान अधिकार देने की सूची में भारत किस स्थान पर है? Giving equal rights to women, ये लिस्ट में भारत 123वें स्थान पर है, वन ट्वेंटी थर्ड स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, संसद टीवी के पहले चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी सीईओ किन्हें बनाया गया है? तो ये है रवि कपूर। और पहले सीईओ इसलिए हैं क्योंकि संसद टीवी, लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी इन दोनों को मर्ज करके अभी कुछ समय पहले ही संसद टीवी एक ही चैनल बना दिया गया है जिसका नाम है संसद टीवी। तो इसीलिए इसके फर्स्ट सीईओ होते हैं रवि कपूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोन मेडिकल कॉलेज की आधारशिला किस राज्य में रखी गई? तो मोन मेडिकल कॉलेज इसकी आधारशिला रखी गई नागालैंड में। अगला क्वेश्चन है, तेजपुर की तर्ज पर ग्रेनाइट का सबसे बड़ा मंदिर किस देश में बनाया गया था? तो ये मंदिर बनाया गया था ऑस्ट्रेलिया में। भारत ने किस देश के साथ एक नई हॉटलाइन की स्थापना की घोषणा की है? तो भारत ने ये घोषणा की है चाइना के साथ। किस राज्य ने एशिया के सबसे बड़े केटल पार्क का उद्घाटन किया? तो एशियाज लार्जेस्ट केटल पार्क इसका उद्घाटन किया गया तमिलनाडु में। महासमृद्धि विमेन एम्पावरमेंट स्कीम, ये स्कीम किस राज्य की है? तो ये है महाराष्ट्र की। अगला क्वेश्चन देखिए, तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स में भारत का कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो खेलो इंडिया विंटर नेशनल गेम्स में जम्मू कश्मीर शीर्ष पर रहा था। किस केंद्र शासित प्रदेश ने घर घर राशन योजना शुरू की? तो योजना का नाम याद रखिएगा, घर घर राशन योजना शुरू की गई दिल्ली के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के एमडी और सीईओ के तौर पर किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो इनका नाम है एम वेंकट राव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरून द्वारा जारी ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 में कौन शीर्ष पर है? तो इसमें शीर्ष पर रहे थे इलॉन मस्क। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में लगातार छः गेंदों में छः छक्के लगाने वाले दुनिया के दूसरे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये हैं कायरन पोलार्ड, और पहले जो खिलाड़ी थे युवराज सिंह थे। अगला क्वेश्चन देखिए तो वर्ष 2020 में अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट का सबसे बड़ा आवेदक देश कौन सा बना है? तो सबसे ज़्यादा पेटेंट जिस कंट्री ने आवेदन किया है सबसे ज़्यादा पेटेंट्स के लिए वो देश था चाइना 2020 में। आयबा की समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये है मैरी कॉम। अगला क्वेश्चन देखिए तो म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020 में किसने टॉप किया? तो हम देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से लगातार इंदौर इस लिस्ट में, इस इंडेक्स में टॉप कर रहा है। किस समाचार एजेंसी को champion publisher of the year 2020 से सम्मानित किया गया? तो ये है द हिंदू ग्रुप। अगला क्वेश्चन है C S I R floriculture mission किसने लॉन्च किया? C S I R floriculture mission ये लॉन्च किया गया हर्षवर्धन सिंह के द्वारा। विश्व का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य कहाँ स्थापित किया गया था? तो विश्व का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य स्थापित किया गया ऑस्ट्रेलिया में। अगला क्वेश्चन है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में टॉप किसने किया है? तो ये है शहर हमारा बेंगलुरु। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि लार्जेस्ट एनुअल पॉलिटिकल मीटिंग्स हैं जिनके नाम है टू सेशंस और लीग, ये कौन सी कंट्री की हैं? तो इनकी शुरुआत हुई है चाइना में। चाइना की ये दोनों एनुअल पॉलिटिकल मीटिंग्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारहवीं क्यू एस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में किस देश का विश्वविद्यालय शीर्ष शीर्ष पर है? तो अमेरिका का विश्वविद्यालय इसमें शीर्ष पर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमने पीछे बात की है हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2021, टॉप पर थे इलॉन मस्क और टॉप टेन में भारतीय कौन से थे? तो वो है मुकेश अंबानी। किस देश को 14 करोड़ साल पुराने डायनासोर के जीवाश्म मिले हैं? तो 14 करोड़ साल पुराने डायनासोर के जीवाश्म मिले हैं अर्जेंटीना में। अगला क्वेश्चन है रेडियो चिनार 9004 हर दिल बीट्स, ये रेडियो स्टेशन किस राज्य में फॉर्म किया गया? तो ये है जम्मू कश्मीर का एक रेडियो स्टेशन। अगला देखिए तो कॉलर पहचान ऐप ट्रू कॉलर ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ट्रू कॉलर के द्वारा ये ऐप लॉन्च किया गया है गार्जियन, जो कि है महिलाओं की सुरक्षा के लिए। आईजीबीसी गोल्ड सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा बन गया है? तो यह है Chhatrapati Shivaji Maharaj railway station terminus. अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश का दुर्लभ पक्षी लेसर व्हाइट फ्रंटेड पहली बार जयपुर में देखा गया? तो लेसर व्हाइट फ्रंटेड ये साइबेरिया का पक्षी है जो कि पहली बार जयपुर में देखा गया। भारत की पहली रोबोट निर्माण इकाई बॉट वैली किस राज्य में स्थापित की गई थी? तो इंडिया की first robotic manufacturing unit Bot Valley ये स्थापित की गई थी उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, एक थाली एक तरकारी स्कीम किस राज्य सरकार की है? तो उत्तर प्रदेश की स्कीम है ये। चैंपियंस एंड वेटरन्स कमेटी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इनका नाम है एमसी मैरी कॉम। अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड 2020 में लाइफ टाइम अचीवमेंट स्ट्रेंथ का पुरस्कार किसको दिया गया है? तो दौलत राम माल्या को ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश घुड़सवारी टेंट पेगिंग टूर्नामेंट के लिए विश्व कप क्वालिफायर का की मेज़बानी करेगा?
तो भारत है वो देश जो कि world cup qualifier for the equestrian tent pegging tournament की मेज़बानी करेगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, CERAWeek global energy and environment द्वारा लीडरशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो लीडरशिप अवार्ड दिया गया है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। अगला क्वेश्चन है, मो छटुआ मोबाइल एप्लीकेशन किस राज्य का है? तो थोड़ा नाम से ही समझ में आता है, मो छटुआ ओडिशा का ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि नेशनल डिफेंस एकेडमी के उप कमांडर और मुख्य प्रशिक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इनका नाम है संजय वात्सायन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश एएफसी महिला एशिया कप 2022 की मेज़बानी करेगा? तो ये है हमारा भारत। अगला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन किस राज्य में खोला गया? एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जम्मू कश्मीर में खोला गया है। फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2021 की फ्रीडम हाउस द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत का स्थान क्या है? तो इस रिपोर्ट में भारत को जो स्थान दिया गया है वो है पार्शियली फ्री। किस देश ने अपना पहला ट्रांसजेंडर न्यूज़ रीडर नियुक्त किया? तो बांग्लादेश ने ऐसा किया है और जो ट्रांसजेंडर न्यूज़ रीडर हैं इनका नाम है शुनुवा अनंत शिशिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो वाइट वाटर राफ्टिंग फेस्टिवल ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया? तो जम्मू कश्मीर का एक फेस्टिवल है और पहली बार ये ऑर्गेनाइज किया गया। ऑर्बिटल असेंबली कॉरपोरेशन ने किस वर्ष तक दुनिया का पहला अंतरिक्ष होटल खोलने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की गई है कि साल 2027 तक दुनिया का पहला अंतरिक्ष होटल खोला जाएगा। सचिन तेंदुलकर के बाद सबसे लंबा वनडे करियर खेलने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये है मिताली राज, जो कि हमारी इंडियन विमेन क्रिकेट की टीम की कैप्टन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए हर सर्कल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया? तो हर सर, सर्कल ये नीता अंबानी के द्वारा लॉन्च किया गया है। किस राज्य में डेयरी क्षेत्र में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? डेयरी क्षेत्र में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा राजस्थान में। किस देश ने अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास एस्टॉक्स शुरू किया है? तो फ्रांस ने ये शुरू किया है अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास। कैम्ब्रिज एनर्जी रिसर्च एसोसिएट द्वारा global energy and environmental leadership award से किसे सम्मानित किया गया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। भारतीय रेलवे की पहली महिला रेलवे ड्राइवर कौन बनी है? तो इनका नाम है सुरेखा यादव। अगला क्वेश्चन है, तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी को किस नाम से भारतीय नौसेना में शामिल किया गया? तो इस पनडुब्बी का नाम है आईएनएस करंज। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंडियन रेलवे ने सारे हेल्पलाइन नंबर्स को किस एक नंबर में बदल दिया है? तो अब सारे हेल्पलाइन नंबर को मर्ज कर दिया गया है और एक नंबर जनरेट किया गया है जो कि है 139। भारत का कौन सा राज्य जेंडर बजट अवधारणा के साथ आने वाला पहला राज्य बना है? तो ये राज्य है हमारा आंध्र प्रदेश।
वर्ष 2021 में international federation of film archives का द्वारा किसे सम्मानित किया गया है? तो international federation of film archives के खिताब से सम्मानित किया गया है अमिताभ बच्चन को। किस देश ने 2021 का स्वतंत्रता पुरस्कार जारी किया? तो 2021 का स्वतंत्रता पुरस्कार इंडिपेंडेंस अवार्ड जारी किया गया बांग्लादेश के द्वारा। किस देश के राष्ट्रपति ने अफ्रीकी लीडरशिप अवार्ड जीता? तो नाइजर के राष्ट्रपति ने यह अवार्ड जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो किस स्टेट ने super 75 scholarship scheme launch की है ऑन इंटरनेशनल वुमेन्स डे? तो ये लॉन्च की गई है जम्मू कश्मीर राज्य के द्वारा। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश राज्य के एक, एक दिवसीय गृह मंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये है मीनाक्षी वर्मा। आईओसी के, आईओसी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, इसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इनका नाम है Thomas Bach. W E F young global leaders की सूची में किस भारतीय अभिनेत्री को शामिल किया गया? तो आंसर है दीपिका पादुकोण। रामनाथ कोविंद द्वारा बैटन ऑफ ऑनर से किसे सम्मानित किया गया है? तो बैटन ऑफ ऑनर इससे सम्मानित किया गया था किरण बेदी जी को। सहेली सेल्फ सेंटर योजना किस राज्य ने शुरू की? तो दिल्ली की एक योजना है ये। भारत के नए मुख्य सांख्यिकीविद यानी कि न्यू चीफ स्टेटिस्टिशियन के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? इनका नाम है जीपी सामत। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री ने वायरस पासपोर्ट लॉन्च किया है? तो वायरस पासपोर्ट ही लॉन्च किया गया है चाइना के द्वारा। भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन है जिन्होंने इंटरनेशनल विमेंस क्रिकेट में दस हज़ार रन पूरे किए हैं? तो ये है मिताली राज। किस देश में दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर फुगाकू उपयोग के लिए तैयार है? तो फुगाकू सुपर कंप्यूटर यह है जापान का। अगला क्वेश्चन है, इंडिया का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्लांट कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो यह है मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, भारत और किस देश ने कल्याणी राफेल एडवांस सिस्टम के तहत M R S A M missile विकसित की है? तो भारत ने इसराइल के साथ मिलकर ये मिसाइल विकसित की है। अगला क्वेश्चन है, अफ्रीका के सबसे ऊंचे पर्वत किलिमंजारो पर चढ़ने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के युवा कौन बने हैं? तो इनका नाम है विराट चंद्र। दस लाख के नोट जारी करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? तो दस लाख के नोट जारी करने वाला पहला देश बना है वेनेजुएला। इसरो ने वायु गुणवत्ता की निगरानी के लिए किस अंतरिक्ष एजेंसी के साथ करार किया है? तो इसरो ने जाक्सा के साथ यानी कि जापान की स्पेस एजेंसी के साथ ये करार किया है टू मॉनिटर एयर क्वालिटी। अगला क्वेश्चन है, अर्जुन सहाय इरिगेशन प्रोजेक्ट कहाँ पर शुरू किया गया है? तो उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है ये। ब्रिक्स सी जी ई टी आई की पहली बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की? तो इसकी पहली बैठक की अध्यक्षता की है भारत ने। और इसका सब्जेक्ट क्या था, इसकी थीम क्या थी, तो वो देख लेते हैं। BRICS at the rate fifteen intra BRICS collaboration for continuity consolidation and consent, तो ये इसकी थीम थी। अगला क्वेश्चन है, भूमि रिकॉर्ड डिजिटलीकरण में भारत का कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो इसमें है मध्य प्रदेश। दवा निर्माता कंपनी ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स का नया ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? रोहित शर्मा को इसका नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है।
भारत का पहला स्टेट कौन सा है जिसमें कुल आठ एयरपोर्ट्स हो गए हैं सबसे ज़्यादा? तो उत्तर प्रदेश है ये। किस देश ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ देश के सबसे बड़े क्लिनिक टीकाकरण का उद्घाटन किया है? तो ये कंट्री है न्यूजीलैंड। अगला क्वेश्चन है, किसने एक अरब डॉलर में बिग बास्केट का अधिग्रहण किया है? तो बिग बास्केट को खरीदा है, अधिग्रहण किया है एक अरब डॉलर में टाटा सन्स ने। किस राज्य ने जागरूकता संचार वाहन पहल शुरू की है? यानी कि अवेयरनेस कम्युनिकेशन व्हीकल इनिशिएटिव, ये राजस्थान के द्वारा शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान का जो रावलपिंडी के आर एल स्टेडियम है उसको किसके नाम पर रखा गया है? तो उसका नाम चेंज कर कर शोएब अख्तर के नाम पर अब रख दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, most awarded women actress thirty sixty third Grammy awards 2021 में कौन रही हैं? तो ये बियॉन्स रही हैं। अगला क्वेश्चन है, पी डब्ल्यू सी की वार्षिक सीईओ सर्वेक्षण रिपोर्ट में भारत को दुनिया के सबसे आकर्षक विकास स्थलों में से किस स्थान पर जगह दी गई है? तो भारत में इसको फिफ्थ प्लेस मिला है in the list of most attractive development place in the world. Okay, next question है, इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज 2021 का खिताब किसे दिया गया है? तो यह है कौशल्या शंकर। विश्व वायु गुणवत्ता 2020 की रिपोर्ट के अनुसार जो दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी है वो है हमारी दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, महासमृद्धि विमेन एम्पावरमेंट स्कीम जो हम पहले ही देख चुके हैं, महाराष्ट्र की है ये एक स्कीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के वैज्ञानिक ने पहली बार अंडर वाटर टेलीस्कोप स्थापित किया है? तो ये रशिया ने स्थापित किया है inside the lake of Baikal. POCSO act के तहत संसद समिति के किशोर ने संसद समिति ने किशोर की उम्र 18 से घटाकर कितने साल करने की सिफारिश की? तो पॉक्सो एक्ट में बहुत टाइम से बदलाव की बात चल रही है, जिसमें कहा गया है कि 18 साल के ऊपर के सभी बच्चे किशोर माने जाएंगे, लेकिन अब संसद समिति ने ये सिफारिश की है कि इस 18 से घटाकर ये उम्र 16 कर दी जानी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल के इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यह है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार भारत के हथियारों के आयात में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो यह है थर्टी थ्री परसेंट की गिरावट। दसवें अंतर्राष्ट्रीय विरासत पर्यटन सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है हरियाणा में। विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर फार्म किस देश में स्थापित है? तो सिंगापुर में है स्थापित world's largest floating solar farm. Next question देखिए, तो इंडिया का second largest oil supplier country कौन बन गया है? तो अमेरिका बना है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने लॉ बैनिंग लॉ इंट्रोड्यूस किया है for banning the crypto currency? तो भारत ऐसा देश है जिसने क्रिप्टो करेंसी को बैन करने के लिए एक लॉ को इंट्रोड्यूस किया है। अगला क्वेश्चन है, first Muslim actor to be nominated for an Oscar. तो ऑस्कर के लिए नॉमिनेट होने वाले पहले मुस्लिम एक्टर कौन बने हैं? इनका नाम है रिज अहमद।
मिशन सागर फोर के तहत राहत सामग्री के साथ भारतीय नौसेना का जहाज किस देश पहुंचा? तो मिशन सागर फोर, इसके तहत राहत सामग्री भेजी गई कोमोरोस के लिए। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला विश्व कौशल केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये है भुवनेश्वर। रानीखेत में किस राज्य का पहला वन चिकित्सा केंद्र स्थापित किया गया था? तो रानीखेत उत्तराखंड में है, तो यहीं पर यह स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला एलिवेटेड अर्बन एक्सप्रेसवे ये कहाँ पर बनाया गया? तो ये है द्वारका एक्सप्रेसवे। ग्राम उजाला योजना किस राज्य में शुरू की गई? तो ये योजना है बिहार राज्य की। अगला हमारा क्वेश्चन है, यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में किस देश ने टॉप किया है? तो ये कंट्री है फिनलैंड। चोरों और अपराधियों को जीपीएस टैग लगाने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो ये है यूनाइटेड किंगडम। अगला क्वेश्चन है, यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत किस स्थान पर है? हमने पीछे क्वेश्चन देखा था, टॉप किया है फिनलैंड ने और भारत का स्थान है वन थर्टी नाइन्थ। अखिल भारतीय बैडमिंटन टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय कौन बने हैं? उनका नाम है प्रणय लॉस्ट। किस राज्य में शामलाजी विष्णु मंदिर ट्रस्ट ने छोटे कपड़े पहनकर मंदिर में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये जो मंदिर है शामलाजी विष्णु मंदिर, ये गुजरात में है। पहली उच्च स्तरीय यूएस चीन बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये अलास्का में आयोजित की गई है। गर्भपात अवकाश कानून पारित करने वाला दूसरा देश कौन सा बन गया है? Who became, which became the second country to pass the abortion holiday law? Abortion holiday law ये न्यूजीलैंड ने अभी पास किया है और ये सेकेंड कंट्री बना है। तो सवाल उठता है फर्स्ट कंट्री कौन सी है? तो वो है हमारा Bharat. Residential hockey centre of excellence के शहर में स्थापित किया जाएगा। तो residential hockey centre of excellence ये स्थापित किया जाएगा लखनऊ में। किस मंत्रालय ने आत्मनिर्भर निवारक मित्र पोर्टल विकसित किया है? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का एक पोर्टल है। किस कार निर्माता ने पितृत्व का समर्थन करने के लिए व्हील्स ऑफ लव पहल की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की गई है टाटा मोटर्स के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एक अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कें किस देश में स्थित हैं? तो साउथ अफ्रीका ऐसी कंट्री है जहां पर दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कें मौजूद हैं। अगला क्वेश्चन है, कैच द रेन कैंपेन ये किसने शुरू किया? तो हमारे प्रधानमंत्री ने शुरू किया, नरेंद्र मोदी जी ने, और इसकी थीम थी catch the rain where it falls when it falls. अगला क्वेश्चन है, 2020 का गांधी पीस प्राइज किसे दिया गया है? तो यह है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान। मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की? तो मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना ये राजस्थान सरकार की एक योजना है। कोविड पर जागरूकता पैदा करने के लिए किस राज्य ने संकल्प अभियान शुरू किया? तो ये संकल्प अभियान था मध्य प्रदेश का। भारत की पहली शतरंज अकादमी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो इंडियाज़ फर्स्ट चेस एकेडमी ये स्थापित की जाएगी ओडिशा में। किस राज्य ने तीन पी पीएसी विमेन बटालियंस की स्थापना करने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश ने ये घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो शहीद भगत सिंह मेमोरियल नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया और क्वेश्चन पूछा गया है कि किसके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया, तो यह है रमेश पोखरियाल निशंक। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक यानी कि इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक है फोर्टियथ, चालीस, और टॉप किया था अमेरिका ने। अगला क्वेश्चन है कि किस बैंक को great place to work award से सम्मानित किया गया है? तो ये बैंक है E S A F small finance bank, great place to work award. Next question है, दुनिया की पहली जहाज सुरंग किस देश में बनाई गई थी? तो ये कंट्री है नॉर्वे, जहाँ पर वर्ल्ड्स फर्स्ट शिप टनल बनाई गई थी। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो में किसने 24 घंटे रुककर बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड? तो 24 घंटे रुककर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है रोहतास खिलेरी और अनु यादव ने। किस राज्य की राज्यपाल को शीर्ष 20 वैश्विक महिला उत्कृष्टता 2021 सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो तेलंगाना की ये राज्यपाल हैं और आपके लिए क्वेश्चन है कि आपको बताना है इनका नाम क्या है। किस मध्य अमेरिकी देश ने खुद को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? तो यह है एल सल्वाडोर। अगला क्वेश्चन है, यूएस के अटॉर्नी जनरल के रूप में किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो इनका नाम है मेरिक गारलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेन्नई पोर्ट ट्रस्ट में किस तटरक्षक जहाज़ को कमीशन किया गया था? तो ये है वज्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरा मास्क मेरी सुरक्षा कैंपेन किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने लॉन्च किया है, शुरू किया है? तो ये मध्य प्रदेश में शुरू किया गया है मेरा मास्क मेरी सुरक्षा कैंपेन। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखो अपना प्रदेश कैंपेन ये किस सरकार ने शुरू किया है? तो देखो अपना प्रदेश कैंपेन अरुणाचल प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। आईएसएसएफ वर्ल्ड कप जो हुआ था उसमें चिंकी यादव ने 25 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था मार्च 2021 में। अगला क्वेश्चन है, यू आई डी ए आई यानी कि unique identification authority of India के सी ई ओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बने हैं सौरभ गर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गायक को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये आशा भोसले हैं जिन्हें महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो इनका नाम है संजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनाए गए हैं? तो इनका नाम है आतिश चंद्र। भारत कोरियाई मैत्री पार्क का उद्घाटन किस छावनी में किया गया? तो ये दिल्ली कंटोनमेंट में किया गया है। किस शहर में छत्रसाल कनेक्शन केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो छत्रसाल कनेक्शन सेंटर इसका उद्घाटन किया गया खजुराहो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया का पहला टीबी फ्री डिस्ट्रिक्ट कौन सा बना है? तो याद रखिएगा बुडगाम डिस्ट्रिक्ट है जम्मू कश्मीर का। टीबी मुक्त भारत के लिए जनजातीय टीबी निदान अभियान की शुरुआत किसने की? तो हर्षवर्धन सिंह ने की। अगला क्वेश्चन है, महिंद्रा एंड महिंद्रा के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ के रूप में किन्हें अपॉइंट किया गया है? तो इनका नाम है मनीष शाह। किस देश ने शाहीन वन ए मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो शाहीन वन ए ये पाकिस्तान की एक मिसाइल है।
किस राज्य ने सख्ती से किराए के लिए आवास योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश ने ऐसी घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिगमो फेस्टिवल ये किस स्टेट में सेलिब्रेट किया गया? तो शिगमो फेस्टिवल ये है गोवा का। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है Pallav Mahapatra. Rocky Mountain Institute India द्वारा जारी mobilise electric vehicle financing in India report किसने जारी की? तो ये जो रिपोर्ट है नीति आयोग के द्वारा जारी की गई है। किस राज्य सरकार ने 300 इलेक्ट्रिक एसी बसों की खरीद को मंजूरी दी है? 300 इलेक्ट्रिक एसी बसों की खरीद को मंजूरी दी गई है दिल्ली सरकार के द्वारा। एमवी एवरग्रीन मालवाहक जहाज़ किस देश में स्वेज नहर में फंस गया है? तो ये इजिप्ट में ये जहाज़ फंस गया था और काफ़ी न्यूज़ में भी था। आई होप आप सभी ने देखा होगा। अगला क्वेश्चन है, कोरोना काल में उत्कृष्ट कार्य के लिए किस शहर को स्मार्ट सिटी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये शहर था देहरादून। किस शहर में शहीद अशफाक उल्ला खान पार्क का उद्घाटन किया गया? तो गोरखपुर में इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने वायुमंडलीय वेधशाला के निर्माण की घोषणा की? तो एटमॉस्फेरिक ऑब्जर्वेटरी ऑब्जर्वेटरी के निर्माण की घोषणा की है आईआईटी दिल्ली ने। किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री देव दर्शन योजना शुरू की? तो ये योजना है गोवा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजाजी टाइगर रिजर्व के किस रेंज अधिकारी को अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो महेंद्र गिरी जो हैं उन्हें अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बांग्लादेश ने देश को भारत के किस राज्य से जोड़ने के लिए मिताली एक्सप्रेस की शुरुआत की? तो ये देश के जलपाईगुड़ी जो स्थान है वेस्ट बंगाल का, इससे जोड़ने के लिए मिताली एक्सप्रेस की शुरुआत की गई है। संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास जिसका नाम है पब्बी एंटी टेरर 2021, ये किन देशों के बीच था या किन देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया? तो ये तीन कंट्रीज़ हैं, इंडिया, पाकिस्तान और चाइना। व्यापार सुधार वर्ष की समाप्ति के लिए ईटी पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो शक्तिकांत दास को इससे सम्मानित किया गया है। और इसी के साथ हमारे मार्च 2021 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर होते हैं। आई होप आपको कुछ आ, सीखने को मिला होगा इस वीडियो से और ये हेल्पफुल रही होगी। Thank you so much for watching it. जय हिंद।